नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल आदी वीरा पॉइंट पर तो अभी तक अपने चनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो चनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बेल आइकन को दबा दें तो कल हमने डिस्कस लाइए तो आज हम डिसकस करने वाले हैं मंद प्रदेส नर्वाइचन आयोगर तो इसको पूरी हैम फेक्ट-फेक्ट आपको कवर कराते चलेंगे तो आप मिजर नोट्स बनासकाते हैं वीडियो को देखकर आप इसको रिवाइस कर सकते हैं तो चली स्टा आपना जो है इसके दो फेक्ट हैं एक तो इसकी अधी सूचना जारी हुई थी कब अधी सूचना आपको कन्फ्यूज नहीं हो इसलिए बता रहा हूं इसमें इसकी जो अधी सूचना जारी हुथी एक फरवारी 1994 को ठीक है अबर इसका जो गठन हुआ था दोनों परसना आपसे पूर्श सकते हैं तो दोनों को याद रखना है इसका जो गठन हुआ था 15 फरवारी 1994 तो ये दोनों याद रखना है कि देखी अधी सूचना जो जारी हुई थी दोनों जगह ये मिलेंगे तो इसके कारण मिलना है क्योंकि इसकी जो अधी सूचना जारी हुई थी एन्वी लोहानी तो उनकी न्युक्ति हुई थी पंदरा दो उनीस सो चौरानवे को उन्होंने कार करना प्रारम कर दिया था आप इसको इस प्रकार से समा सकते हैं कि जब जैसे माल को चली कोई भरती निकलती तो उसकी एक विग्यापन की तिथी होती है तो यह तिथी कर दी क कहां है भोपाल में है और किस प्रकार की संस्ता है तो इसका संविधान में बरणान है इसका संविधान कौन से में है 243 के में बरणान है तो इस प्रकार से क्या हो जाएगी संविधाने संस्ता हो जाएगी संविधाने संस्ता यबनी हो जाएगी सदस्सी के तना रहता है तो यहां पर राजापल करेंगा में जहीं साहेता करने लिए एक सचछुद complete सभी की देखिए प्लाइब की दिवे ऐसा जाती की तो धीड़ायता करने के सभावन प्रजुद परिकिरिया उनको रहती है वो इस परिकिरिया इनको भी रहेगी तो दोनों इतने फेक्ट आपको याद हो गए है इसको पहले हम रफ करेंगे एक बार रवाइस कर लें आप लोग इस्थापना कब हुई थी इसकी इस्थापना हुई थी अदिस उचना एक फरवरी 1994 को गढ़न हुआ था 15 फरवरी 1994 को मुख्याला कहा है वो पाल में है प्रका अन्य जग नहीं मुख्य जग के समान तो इसको पहले यहां पर रफ करते हैं तो देखेंगे अब अंगले पॉइंट पर अंगले फरवरी ने चार पाच पॉइंट लिए हुए हैं तो इसमें देखेंगे इसका ध्यवाक क्या है याँ एंगलिस में बोलेंगे टेग लाइन इसका है इसका है हर निकाई हर निकाई नहीं यहाँ पर हर वोट कीमती हर निकाई महतपुर्ण महत पूर्ण वो एक वो कीमती है कॉम है फिर हखार निकाय महतपुर्ण जो इसका क्या है धे भाक है टैग लाइन है अब बात करते हैं इसके संभिधान की तो संभिधान में देखिए इसके जो بहाग 9 میں है भाग 9 मैं जो है एक है इसका भाग नो और एक है इसका भाग नो ए तो इसमें क्या कबर्णन दिया गया है इसमें इसमें कबर्णन दिया है यहां पर पंचायती राज है पंचायती राज जिसका बढ़ना 243 के में है और यहाँ पढ़ती है नगरी निकाय इनी का यह चुनाव करवाता है नगरी निकाय यह आपको मिलेंगे इसमें 243 से यहाँ पर आपको देख रहा है जेड ए जेड ए जेड ए तक इसका जो है और बात करें कारकाल की तो इनका कारकाल रहता है 6 वर्स या फिर 66 साल जो भी पहले हो जाए जो भी पहले हो वो इनमें तेला को पताया था जो भी पहले मतलब या तो 6 वर्स आपको पूर्ण करने या पर वो 66 साल के हो जाए तो इसमें रहेगा अब बात करते कार, कार तो पहला इनका कार रहता है कि पंचायतों के चुनाव करवाना, पंचायतों के चुनाव करवाना, पंचायतों के चुनाव की जम्मेदारी कि इनकी रहती है, राज निर्वाचन आयो की, दूसरा ये नगरी निकाय के चुनाव भी गई करवाते हैं, न पंचायतों के चुनाव और नगरी निकाय के चुनाव है यह जो है निर्वाचनाव उन्हें करवाता है यह कौन करवाता है तो यह मत्द प्रदेश निर्वाचनाव या जोहां जहां जिस स्टेट में निर्वाचनाव है वहां के निर्वाचनाव के चुनाव यह करवाता है पंचायत के, और इसके साथ नगरी निकाय डेल रहता ह Candice अ पहलेकार कि अर्षावन जालो है, पणायत करें पंचायत की विवस्थ तो पंचायत की विवस्था है, तो तो 3 इस तरियी पंचाय जो बर्व лиस्था है उसके शुनाओ की विवस्था भी यही करवाता पहले बात करते हैं इसके पंचायत की चनावा की पंचायत की चनाव है संवीधान में बरणन है तेहतर में संवीधान संसोधन में नगरी निकायके चनावा का बरणन दिया हुआ है तो यहां से आपको याद रखना है वीडियो अच्छी लग रही तो दोस्तों सेर्ज रूर कर दें और साथ में वीडियो को लाइक कर दें ताकि हमें मौटिविशन मिल सके वीडियो को से आपके लोग अच्छा चप लाने का प्रयास करेंगी तो अभी वीडियो खतम नहीं करते हैं तो अब इनके सदसों के देखे लेते हैं पहले प्रथम कौन था बरतमान में कौन है सचो कौन था महीला सचो बरतमान सचो तो प्रथम सचो कौन थे इसके तो प्रथम सचो थे इसके एन भी लोहानी एन भी लोहानी जो इसके प्रथम सचो थे बरतमान में बात करें तो बरतमान में कौन है बसंत प्रताप सेंग बसंत प्रताप सेंग बसंत प्रताप सेंग कौन से नमबर के हैं यह नमबर पूछा जाया है तो यह 6 नमबर के हैं इसके बाद प्रताम सचो कौन थे तो प्रताम सचो अपने थे प्रकास चंद्र प्रकास चंद्र प्रताम सचो त तो आपको रहा है तो आपको याद रखना है प्रतौम महीला स hypocrओ को थी तो विज्या स्रिवास्तव विज्या श्री वास्तव विज्या कु वञ़ने पुझाल है अब तक total 4 महीला जो है आपको यह भी याद रखाना फैक्ट आहां से चार महिला जो है सच्यव रह चुकी हैं लेकिन कोई भी मुख आयुक्त जो है निर्वाचा नायुक्त नहीं बनी अभी तक कोई भी महिला नहीं बनी है और मुख अभी चार तक महिला अभी तक रह चुकी हैं बरतमान में क दुर्ग विजय सिंग यह अभी हमारे सच्चेव हैं जो आपको पहले बताया था जो पहले आईयस रेंग के अधिगारी होते हैं और इसके पहले बात कर रही हैं तो कौन थी यह 2000 आपकी 20 के हैं और इसके पहले हम 2000 2019 के भी आप से एक्जाम में पूर सकते हैं क्योंकि करेंटा फेर में कुछ भी पूर सकते हैं तो यह क्योंकि फिमेल भी है यह तो सुनीता तिरपाठी सुनीता तिरपाठी 2019 की थी लेटेस्ट जो भी अपडेटेड है वो है आपके दुर की विजय सिंग तो यहाद रखना है सच्चो तो यहाँ से क्या क्या रखना है प्रतम एक बार रिवाइस करते हैं तो एन भी लोहानी थे आपके बरतमान की बात करें तो बसंद प्रताब सिंग है 6 नमबर के हैं प्रतमान की बात करें तो बरतमान की बात करें 2020 में 2019 की कोहने सुनीता तिरपाठी तो इस कोशन देए हाँ पर आप कोई तना याद रखना है अब हम देखते हैं अब इतक जो 6 बन चुकी है क्योंकि प्रतमान की बात करें इनमें से कौन से निर्वाचन आयोग की सदस नहीं है तो केबल अभी तक 6 बने हैं तो हम उन 6 नामों को एक बार फिर से देख लेते हैं कौन-कौन रहे हैं, कौन-कौन नहीं रहे हैं, क्या कारकाल रहा है तो उनको भी हम देखते हैं तो यह हैं आप लोगों के 6 जो निर्वाचन आयोगते अभी तक रह चुके हैं क्योंकि आपके PFC के प्रिविस पेपर आप देखेंगे 18 या 19 का उसमें आपको यह प्रिशन देखने मिलेगा इसमें से 6 नाम, 4 उप्षन थे आपके पेपर में 4 उप्षन थे उसमें से 3 ननों इसी उठाए थे और एक उनमें से नहीं थे तो प्रिशन आया था कि इनमें से कौन मद्रदिस के नरवाचन आफ़कर नहीं रहे हैं तो आपको यह प्रिशन देखना था हमारे कब तक 16,2000 तक यहां तक काम करना चालू करा था फिथम थे तो 15,24,94 तक से 16,2000 तक चालू करा फिर गुपाल चरण सुकल जी आये तो हमारे 16,2000 से कब तक काम किया 14,8,2006 तक यहां ने काम करना चालू किया दिख रहा है आप बोड में इसके बाद 14,8 से जैसे ही नकी काम हुआ अप फिर आदित विजय सीन आदित विजय सीन ने कब से का चालू करना 14,8 से 2006 से यहां खताम हुआ यहां खताम हुआ तो यह चालू हुआ तो इन्होंने का रहा 10,12,2010 तक काम चालू अब 10,12,2010 से फिर आए अजीत राय जादा यह दोनों यह की नाम है अजीत राय जादा अंगले डेट से यह स्टार्ट हुए 2013 से 31,12,2018 तक को ना गए आर परशुराम और बर्तमान में जिव हैं अभी हमारे 2021 के यह हैं यह 11,2019 से अब तक मलब बर्तमान में हैं अभी तक यह कंटिन्यू अभी इनका कारकाल चल रहा है तो यह आपने हाँ से दिख लिया कि कौन को पहले लोहानी रहे फिर गोपाल चरन सुकल फिर विजय सिंग अजीत रायजादा परसुराम बसंद परताप से तो यहां से आपको यहां की नाम याद रखना है और सिक्वेंस भी याद रखना है कि लोहानी आए फिर चरन सुकल आए विजय सिंग रायजादा परसुराम ब तो इनका उन्हों का चार जा प्याद रहा है लगबग इनका तीन वर्स रहा है इनका पांच वर्स रहा है वोड़ी बटमार में चली रहे है तो देखाए है तो सबसे दिख का पूंच आपल जो है ряд बटमार बसे नगे इनका पता नभी लगबक तीन साल नकेविक हो भी हो गए तो बैसे अजी दराय जारा डॉड़ो डाक्टर है तो इनका कारकाल अभी सबसेत कम है यह भी परसना आपसे यहाँ पर पूछ सकते हैं तो यहाँ से भी परसना जा सकते हैं इसलिए बता दिया थोड़ा सा अभयाद रख लें कारकाल से विलेटर की किवना कारकाल कितना विदना है यहाँ पर लिख दी हैं साइड में छे छे चार तीन पाँच और निकाविक अंटीनू चल रहा है तो पता नहीं कब तक इनको लेंगी तो यह अनका कारकाल था अब इसके लाबाद जो सारे हमने इसमें अपने जो भी प्रकार थे आयाम थे सारे हमने कवर कर ली हैं अब इसके लाबाद जो कुछ विवित्तत बचते हैं अब उनको देखते हैं हम तो अब देखते हैं कुछ विवित्तत जो है सबसे पहले मार देखते हैं विबितत में की राज निर्वाचन आयोग का गठन करने वाला पहला राज कौन सा है राज निर्वाचन आयोग निर्वाचन आयोग का गठन में कौन सा राज प्रथम है तो भाई साब सीदी सी बात है मद्द प्रदेश सबते प्रथम जो है हमारे देश में राज निर्वाज चना उगटन करने वाला कौन सा राज है तो मद्द प्रदेश है अब बात करें मद्द प्रदेश में जो है EBM का उपयोग कब हुआ था तो 1998 में हुआ था तो ये तीन राज जो में हुआ था MP में दिल्ली में और राजिस्थान में ये तीनों राज जो में EBM का प्रदेश निर्वाज निर्वाज में हुआ था कल हम आमले आपको पहले बताया था कि EBM का वेसकार जो है 1980 में MB हनीभा ने करा था और सबसे पर्थम यूज कब हुआ था 80 मनी थी दो साल वाद 1982 में केरल की विधान सबा में इसका यूज हुआ था फिर बीवी पेट का बताया था हमने बीवी पेट का जो है बीवी पेट का उनने 2013 में स्टार्ट होई थी तो कहां होई थी नागालेंड के नागालेंड में ये इसका यूज हुआ था बीवी पेट का और EBM का केरल में हुआ था परावर बिधान सबा में और 13 में बीवी पे कि निर्वाचन भवन आंठावन अरइरा हिल्स अररइरा हिल्स भोपाल तो यह पूरे सके मुख्याला का जो नाम है आप से पूर सकते हैं यह लावा यह तो इसका उवद्धगाटन वी उपागी तो इसका उद्धगाटन किस ने करा था बंस सलयनृयास किस ने गर रहा- था कि लिफ ऐसे लोग सब्झयास कि लोगस य्वाँआ तो इसका सलयनृयास देखिए हमें 9595 बारा जनवरी कि 1905 में तब कौन थे हमारे हां के राश्पती उन ने करा था तो इस प्राश्पती क्ऊन थे संकर दयाल इसका सलन्यास करा था अब इसका करा था उधगाटन ये तो सलन्यास कर 1995 में दो साल अबाद 1997 में इसका हुआ था उद घाटन किस ने कर रहा था ततकालिन हमारे राजपाल राजपाल यहां पड़ थे संकरदैल, सर्मा कोन थे राष्टपती थे यh यह थे राष्टपती और यहां कर रहा हमारे संक्यल, सर्मान यहां थे मारे महम्मेद रफी महम्मेद रफी के थे मत्द प्रिदिश के ततकाली राजजपाल थे तो यहने इनका उद्गाटन करा था और उननी सु संताम्मे में कब करा था तो यह इस इस थाबना दिवस है एक नवंबर एक नवंबर के दिन इन्होंने जो है इसका उदगाटन कर रहा था वो बारा जनवरी को इन्होंने बारा जनवरी कोंसा दिवस मनाते हैं तो आप सबी को मालूम होगा राजपाल ने जो की तकालिम राजपाल कॉन थे मुहम्मद रफी मदब्रदेश के थे 1997 पंचानोय में क्या हुआ था सलन्यास 1997 में क्या हुआ था उद्गाटन इसके लावा जो कुछ एप भी है एप यह बनाए गया है तो कौन सा एप बनाए गया है चुनाओ में शायता के लिए तो यह चुनाओ नाम से ही एक एप बनाया गया है चुनाओ तो यह आपको याद रखना है चुनाओ चुनाओ का एप बनाया गया है और एक एप पौर है सी विजल ये पूरा नर्वाचनायों के दोरा बना गया है सी विजल सी विजल एप सी विजल एप किसने ये दू नर्वाचनायों के दोरा बना गया है और ये चनायों मदर ब्रदिस नर्वाचनायों के दोरा बनाया गया है इस एप से क्या है मदद आपनी पर्षी जो बोटर आईडी का अड़ी पर्षी डालोड कर सकता है और सारी अपडेट जैन कारी है इसको यहाँ पर इन दोन आपसे मिल जाएगी तो यह थी आज की वीडियो वीडियो कैसी लगी तो कमेंट करके जरूर बताएं और इस प्रशन का उत्तर भी जै कि 12 जनवरी को कौन सा दपस मनाया जाता है यह प्रशन आपके लिए छोड़ रहे हैं 12 जनवरी को कौन सा दपस मनाया जाता है और साथ में वीडियो को सेयर कर दें वीडियो को लाइक कर दें तयार के साथ जोड़े रहें आज तो वीडियो में तना ही था धन्यवाद